एक गांव में नरेन नाम का एक बुद्धिमान किशन रहता था और नरेन अपने घर में खाना खा रही थी और तभी नरेन की पत्नी उसे बोलती है।
अरे जरा सुनो जी,
हाँ क्या बात है बोलो।
इतने दिन आप खेत में नहीं गए, आज थोड़ा देख के आ जाओ। अब तो खाने के लिए भी थोड़ा ही सामान बसा है।
हाँ ठीक है ठीक है, आज ही जाके देख आता हूँ मैं।
और नरेन अपने खेतों को देखने के लिए चले गए।
क्या दिन आ गया है, अगर एक दिन खेत में नहीं गया तो खाने के लिए भी कुछ नहीं होगा।
हे हे, अरे नरेन भाई कहाँ जा रही हो आप?
क्या बताएं धमा भाई, खेत को देखने के लिए जा रहा हूँ। अगर एक दिन खेत में नहीं गया तो खाली पेट ही रहना पड़ेगा।
हाँ ठीक है नरेन भाई जाओ, आखिर हम लोग तो एक साधारण किशन ही है।
और फिर नरेन और धामा दोनों विदाई लेकर अपने अपने रास्ते चल पड़े। और जब नरेन अपने खेतों में जा पहुंचा तब उन्होंने देखा कि उनकी खेतों में फल कम घास ज्यादा हो गया है।
अरे ये क्या, हमारे खेतों में तो घास ही घास उग गया, कुछ करना पड़ेगा।
वो तुरंत कुछ सोचने लगी और उनके मन में एक विचार आया। और फिर वो कुछ गायों को ले आते हैं और अपने खेत के किनारे घास को खाने के लिए बंद देता है। नरेन का काम हो गया और गायों का भी पेट भर गया। और फिर नरेन खुशी खुशी वहां से अपने घर चले गए।